एक लाइफा इंडिका यह एक होमियापैथिक मेडिसीन है तो आज हम एक लाइफा इंडिका पर बाद करेंगे पहले हम एक लाइफा इंडिका का प्रकिर्थिक नेचर के बारे में जान लेते हैं पाचक्रन्थियों के साथ अनपत तथा स्वास्यंत्रों पर इसकी सुअश्पष्ट क्रिया होती है प्रच्छन छैरूप के साथ कठीन अत्यांत कष्टकर कास कास का मतलब होता है खासी रगताक्त बलग वा धमनी रगसराव में उतकारी होता है पर इनके साथ जवर नहीं रहता सुबह में अत्याधिक दुरबलता दीन में फिर से सकती संचे कर लेना वर्धन सील छीनता किसी भी रोग जनित रगत सराव का प्रातः कालीन उपचै वच्छ कठीन सुष्क कास के उपरान रगत बवमन सुबह वा रात में अधिक छाती में निरंतर वा भ्यंकर वेदना उजवल लाव रख वा सुबह को अधिक नहीं साम को कलासा वा धक्केदार नाडी कुमल वा दवाई जाने जुग्य गनकोस अन्वाहिनी वा पकासे में जलन उदर अंग तो में जलन छिड़ता हुआ अतिसार कसांथ बेग जुद सब्द अपान बायुत्याग नीचे की ओर हिचने वाली वेदनाएं वा कुंथन गड़गडा हट वा अध्यमान तथा उदर में नोच्ती वेदना मलांत्र से रग्सरा शुवह में अधिक चर्ण पांडू खुजलाहट के साथ पोड़े जैसे गोल अस्पीतियां हास और गृधी प्राताफ कालीन इसका जोरूब है बढ़ जता है शंबन तुलिये मिली फोलियां फासपोरास एसेटिक एसिड कैली नाइट्रिक